नमस्कार, आज का विशह है बायो मिमिक्री, एलबर्ट आइंस्टाइन ने कहा था, लुक डीप इंटू नेचर और यू विल बी एबल तो अंडरस्टाइंड एवरिटिंग बेटर, प्रकृति की गहराईयों को देखिए और फिर आप सब कुछ बहतर समझ पाएंगे, कि अजयर और यू यू जाओंगे, प्रकृति को देखिए और यू जाओंगे, कर दो कर दो कर दो कर दो अगर मैं आपसे पूछूँ कि आप आस्मान से जमीन पर कैसे सुरक्षित उतर सकते हैं तो आप कहेंगे कि आप पैरशूट का इस्तमाल करेंगे पर क्या आप जानते हैं कि कैक्टस के लहराते फूलों से मानवता को इस समस्या का हल मिला था अगर हम टेक्नलोजी के प्रोड़क्ट्स की तुलना प्रकृति के प्रोड़क्ट्स से करें जैसे कि पौधे या जीवजन्तूं से तो हम ये पाएंगे कि चोटे-चोटे जीवजन्तू या पेर पौधे अपने आप में काफी एडवांस्ट होते हैं व्यज्यानिकों ने भी इस बात को माना है कि इनसान की समस्याओं के समाधान का सबसे अच्छा तरीका है प्रकृति का अध्ययन करना प्रकृति की इन ही रहस्यों को खोलना बायो मिमिक्री कहलाता है अगर हम आकाश का उदारन लें तो आकाश में उड़ने वाला विशालकाय हवाई जहाज जो की पक्षियों से कहीं उचा उड़ सकता है वो एक छोटी सी चिडियां गुरू का एक महत्वा कांग्शी शिश्य है एरक्राफ्ट्स को डिजाइन करने के लिए डिजाइनर्स ने वक्षियों के शरी, सर, छाती और उनके अदबुद पंखों के नैच्रल डिजाइन का सहारा लिया है वैसे तो एरोप्लेन काफी उचा उड़ सकता है लेकिन वो हवा में एक जग़े पे स्थिर नहीं रह सकता अब जब लोगों ने इस बात पर सवाल उठाए तो जवाब मिला व्याद पतंग में जिसको कहते हैं ड्रागन फ्लाइ इस बात पर गौर किया गया कि ड्रागन फ्लाइ अपनी पंकू की वज़े से हवा में स्थिर या स्टेशनरी रह पाता है और इसी रहसे को हेलिकॉप्टर में ब्लेंड कर दिया गया इतना ही नहीं छोटे छोटे कीडों को देख देखके ऐसे भी हेलिकॉप्टर्स डिजाइन किये जा चुके हैं जो 6 इंच से कम होते हैं और जिसका इस्तिमाल युद या वार में किया जा सकता है अंधों के लिए एक एडवांस्ट छड़ी डिवलप की गई है जिसमें चमगादरों से इंस्पायर होके रेडार टेकनीक का इस्तमाल किया गया है इस रेडार टेकनलोजी की मदद से सड़क पे मौजूद आपस्टेकल्स का एडवांस में ही पता चल जाता है बायो मेमेकरे का एक बहुत ही प्राचीन उदाहरन है वेलको टेप वेलको टेप का इस्तमाल हम रोजमर्य की जिंदगी में करते ही है जैसे की कपड़ों में या बैक्स में पता है इन वेलको टेप के इंस्पिरेशन कहां से मिली एक स्टिकी ग्रास होता है जंगली घास जिसके बीज हमारे कपड़ों में या बालों में चिपक जाता है जहां एक तरफ लोगों को ये बीज बेकार दिखते हैं वहीं दूसरी तरफ 1951 में जोज मिस्ट्रल ने इन ही स्टिकी ग्रास के बीज पर आधारित करोडों का बिजनेस एस्टैबलिश किया था उन्होंने बस अब्जर्व किया कि उनके कुटे के फर से ये सीड्स कैसे चिपक जाते हैं और सिर्फ इस बात को स्टडी किया कि कैसे इन सीड्स के चोड़ चोड़े हुक्स कपडों से, लेदर से या फर से चिपक जाते हैं Japanese scientists ने तितलियों को रंग बदलते देखा तो उन्होंने इसी बात को study करके ऐसे surfaces बनाए जो रंग बदल सकते हैं रंग बदलने वाला hologram तो आपने देखा होगा ये नैनो टेकनोलोजी का एक ऐसा आविशकार था जिसमें अलग-अलग direction से आरही light को manipulate किया जाता है फिलहाल हमारे देश में तो नहीं है पर आपने मीडिया में सुना होगा कि एक high speed train होती है जिसको bullet train कहते है चाइना और जपैन जैसी countries में इन trains का इस्तिमाल काफी होता है इन trains के development में जो सबसे बड़ी बाधा आई वो ये थी कि जब ये trains किसी tunnel या सुरंग से गुजरती थी तो air compression की वज़े से काफी shore या noise प्रोड्यूस करती थी पता है इसका solution कहां मिला? Kingfisher में Kingfisher के चोँच की अद्भूर डिजाइन की वज़े से ये शांती पूर्वक हावा में उड़ते हैं और शांती पूर्वक पानी से अपना शिकार भी पकड़ पाते हैं इस बाध पे गौर करके Japanese scientist ने bullet trains की चोँच भी Kingfisher की चोँच की तरह बना ढाली और इससे उनके question का एक perfect answer मिल गया इससे एक unexpected advantage भी मिला इससे train की 15% उर्जा की बचत हुई और 10% speed भी बड़ी वैसे तो दीमक का लगना एक परिशानी होती है पर हमने दीमक से भी बहुत कुछ सीखा है यह दीमक बड़े अच्छे architect होते हैं और यह अपनी special इमारत बनाते हैं यह इमारत गर्मियों में भी धंडा रहते हैं इनका design ऐसा होता है कि inlet वाले छेद नीचे बनते हैं ताकि धंडी हवा अंदर आ सके और outlet वाले छेद उपर होते हैं ताकि गर्म हवा उपर जाके निकल सके बाई convection हमारी mega buildings में भी इन ही दीमकों की technology यूज की जाती है चोटे-चोटे कीडों से भी बहुत कुछ सीखने को मिलता है जैसे कि cockroach scientists इनको study करते हैं क्योंकि उनको पता है कि इनको study करके नए technological concepts मिल सकते हैं एक glass sponge होता है जो गहरे समंदर में पाया जाता है यह बहुत ही कमजोर chemical components का बना होता है लेकिन इसका skeleton काफी मजबूत होता है कभी-कभी हम पानी के उपर pond skaters को देखते हैं यह मच्चर की तरह दिखते हैं पस skating कैसे कर लेते हैं एक और आश्चर्य है कि शार्क की skin rough होने की वज़े से उसकी speed बढ़ जाती है scientists ऐसे सवालों के जवाब धूनने में लगे हुए हैं Biomimicry Applications के हजारों में से यह कुछ examples हैं जिस पर मैंने आपका ध्यान आकरशित करना चाहा है क्योंकि आपने भी वो capability है कि आप भी प्रकृती या nature को observe करके उन ideas को develop कर पाएं जो technology को आगे बढ़ाने में मददकार होगा माप्रकृती इस संसार की जननी है चाहे आप माने या ना माने प्रकृती ने हमेशा आपका साथ दिया है प्रकृती हमें challenges देती हैं लेकिन अगर आप प्रकृती की गहराईयों में उदर पाते हैं तो इस से महत्वपूर्ण और इस से बड़ा सौभागय और कोई नहीं है प्रकृती का उद्शुक्ता के साथ अध्यान करने के लिए अपने आपको train करिए और practice करिए अगर आप ऐसा करते हैं तो ये बात पक्की है कि आप बड़ी आसानी से नई टेकनोलोजी या फिर नई दुनिया की खोज कर पाएंगे मेरी दुआ है कि आप प्रकृती की खोज करें और अपने लिए एक आविश्कारक बनें उम्मीद है आज की बात आपको समझ में आई कोई सवाल या सुझाओ हो तो कमेंट में लिखके मुझे जरूर बताएं तो फिर मिलेंगे तब तक के लिए स्टे हल्दी एंजॉय लाइफ नमस्कार